नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का shikshapravah में। दोस्तों, मैं करुणा इस वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ ASHOKA LION CAPITAL यानी कि सिंह शीर्ष, जिसका निर्माण कराया था सम्राट अशोक ने। तो बेटा ये क्लास टेंथ के painting सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए है। बेटा अभी जल्दी में 26 तारीख को आपका painting का बोर्ड एग्ज़ाम है, उससे पहले आपको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए जिससे कि आप बहुत अच्छे से तैयार कर सकें अपने इस क्वेश्चन को। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है बेटा ये आप लोगों के लिए। आप लोगों की स्क्रीन पर आपको ये चित्र दिख रहा होगा जिसके अंदर तीन शेर आपको दिख रहे हैं, लेकिन बेटा ये तीन शेर नहीं है, ये हैं चार शेर, ठीक है। एक शेर इसके पीछे भी है जो आपको नहीं दिख रहा है। ये चारों जो शेर हैं, लॉयन हैं, वो चार दिशाओं की तरफ बनाए गए हैं। पूर्व, पश्चिम और उत्तर दक्षिण में इनका फेस बनाया गया है और इनकी पीठ आपस में मिली हुई है। और ये अशोक चक्र जो एक चक्र है जिसके अंदर 24 तिलियां हैं, उसके ऊपर एक आ, मतलब एक तरह से इसके ऊपर यानी कि जो इसका गोल चबूतरा है जिसके ऊपर इसको चित्रित किया गया है, हर शेर के पैरों के नीचे एक चक्र बनाया है, यानी कि चारों दिशाओं में आपको चार चक्र भी मिलेंगे। और जो उसके बीच में स्पेस है वहाँ पर आपको कुछ पशु आकृतियाँ मिलेंगी, जैसे कि हाथी, घोड़ा, बैल और हिरन, ठीक है बेटा। उसके नीचे कुछ जो आपको ऐसे जैसे खंबे में होता है, पिलर्स में होता है, वो कुछ डिज़ाइन यहाँ पर आपको देखने मिलेगा। तो बेटा ये जो डिज़ाइन है ये है उल्टे कमल के आकार का। तो हमने समझा इस आ, मतलब जो लॉयन कैपिटल है, सिंह शीर्ष है, इसको अभी हमने देखा कि ये चित्र क्या है, बाकी इसकी बारीकियों को हम समझ लेते हैं। तो बेटा सिंह शीर्ष यानी कि आज की डेट में अगर आप इसको देखना चाहते हो तो आपको सारनाथ संग्रहालय उत्तर प्रदेश में जाना पड़ेगा, यानी कि उत्तर प्रदेश के सारनाथ संग्रहालय में ये जो है आज की डेट में सुरक्षित है। और ये जो है बना है मौर्य काल में बना है उत्तर प्रदेश में, मतलब जहाँ पर बनाया है। और बनवाया किसने है तो सम्राट अशोक ने बनवाया, मैं आपको बता चुकी हूँ पहले भी। और कहाँ बनवाया उन्होंने, उत्तर प्रदेश में सारनाथ में बनवाया है। और सम्राट अशोक का जो संबंध है वो मौर्य काल से था, इसलिए मौर्यकालीन कलाकृति के अंतर्गत हम सिंह शीर्ष को पढ़ते हैं। और ये बलुआ पत्थर से बेटा बना हुआ है, ईसा की तीसरी शताब्दी, ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी में बेटा ये बना हुआ है। मैं आपको यहाँ पर ईसवी और ईसा पूर्व के बारे में बताऊंगी थोड़ा सा। तो बच्चे ईसवी होता है मतलब एक तरह से ज़ीरो, अगर हम आपने ना, आप अभी टेंथ क्लास में हैं, आप लोग ना ऐसे ग्राफ वगैरह बनाते होंगे तो जो वो एक्स वाई वाली लाइन होती है तो बीच में जो पॉइंट होता है ना एक्स और वाई के, जिसे हम जीरो जीरो बोल देते हैं, मध्य बिंदु वाला एरिया, तो जो जीरो वाला टाइम पीरियड है उस जीरो वाले टाइम पीरियड को माना जाता है कि इस समय ईसा मसीह का जन्म हुआ था। तो ईसा मसीह का जो जन्म है वो ज़ीरो पे हुआ और फिर उस ज़ीरो के बाद आठ, दस, बीस, पच्चीस ऐसे बढ़ते बढ़ते सौ, दो सौ, दो हज़ार और हम आ गए हैं अब दो हज़ार बाईस में, यानी कि जब हम बढ़ रहे हैं कहाँ, एक्स साइड की ओर, पॉजिटिविटी की ओर बढ़ रहे हैं, तो हमारा आ गया ईसवी, ठीक है।
या ईसा मसीह के जन्म के बाद, जिसको हम ईस्वी बोल देते हैं पॉजिटिव में। और जब हम ईसा मसीह के जन्म के पहले चले जाएंगे, जैसा कि आप लोग अपने देखा भी है, सिंधु घाटी की सभ्यता हो गई और जैसे मौर्य काल आ गया, सिंधु घाटी सभ्यता हो गई, और पीछे चले गए प्रागैतिहासिक काल चले गए, और पीछे चले गए डायनासोर वाले युग में चले गए, तो वो सारा जो माइनस में जाता जा रहा है, यानी कि वाई वाले एक्सेस पे जाता जा रहा है, वो हो जाएगा ईसा पूर्व, यानी ज़ीरो पॉइंट ईसा का जन्म और ईश जीरो से पहले यानी कि ईसा पूर्व और जीरो के बाद यानी कि ईसवी। तो हम 2022 ईस्वी में आज की डेट में हैं। और हम तो इस सारनाथ स्तंभ का निर्माण सम्राट अशोक ने कब कराया? ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी, यानी कि जीरो से 300 वर्ष पहले करीब, ठीक है, यानी कि ईसा मसीह के जन्म से 300 वर्ष पहले। आ, ओके बेटा, तो अभी हम इसका ना थोड़ी सी डिटेल यहाँ पर देख लेंगे। इसको यानी कि सिंह शीर्ष को जो बनाया है मौर्य सम्राट अशोक ने बनवाया था, कहाँ? सारनाथ में। यह भगवान बुद्ध द्वारा वाराणसी के निकट सारनाथ में दिए गए प्रथम धर्म चक्र प्रवर्तन जैसी ऐतिहासिक घटना को यादगार बनाना चाहता था। यानी कि जो महात्मा बुद्ध थे, जो कि बौद्ध धर्म के ईश्वर थे, अनुयायी थे, प्रथम बौद्ध थे, तो उनके बारे में आपने थोड़ा थोड़ा पढ़ रखा होगा। तो उन्होंने अपना जो सबसे पहला उपदेश था, यानी बौद्ध धर्म से रिलेटेड जो उनका पहला उपदेश था, वो उन्होंने सारनाथ में दिया था। और उनकी इसी घटना को बोला जाता है धर्म चक्र प्रवर्तन। कौन सी घटना को बोला जाता है? जब महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया, ज्ञान दिया सभा की, तो वो धर्म चक्र परिवर्तन कहलाया। और धर्म चक्र परिवर्तन की घटना को यादगार बनाने के लिए सम्राट अशोक ने क्या किया? सारनाथ यानी कि सिंह शीर्ष का निर्माण कराया। अब इसके पांच भाग यहाँ पर बताए गए हैं। तो मुख्य शिला स्तंभ जो कि कई भागों में टूटकर खंडित हो चुका है, जिसको हम सारनाथ स्तंभ बोल देते हैं बेटा। दूसरा, कमल आकृति वाला घंटी नुमा आधार। देखिए बेटा, ये है ना, ये जो आपको यहाँ पे दिख रहा है कमल आकृति का घंटी नुमा आधार, अब ये भी अलग हो चुका है। और तीसरा, घंटी नुमा आधार के ऊपर गोल चक्र जिस पर शक्ति व साहस से भरे चार पशु, हाथी, बैल, सिंह और घोड़ा। देखो अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो हमको ये बैल और हाथी नजर आ रहा है, सिंह और घोड़ा पीछे की साइड है, ठीक है। तो कि घड़ी की सुइयों के अनुरूप दौड़ते हुए दिखाया गया, उनके बीच में चौबीस तीलियों वाला धर्म चक्र बना हुआ है। मैंने बताया था चक्र बना हुआ है, तो इस चक्र की बेटा यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है। और इसके बाद ड्रम के ऊपर चार सिंह चारों मुख्य दिशाओं में चौकस किंतु रोबीले अंदाज में अपने दोनों अगले पैरों पर खड़े हुए दिखाए गए हैं, जबकि उनकी जो पीठ है वो आपस में सटी हुई है। तो यानी कि जो इनका फेस है वो आगे की तरफ है, पीठ पीछे की तरफ सटी हुई है, मैंने आपको बताया था। इस सिंह शीर्ष का सबसे ऊपरी भाग चौबीस तिलियों वाला एक धर्म चक्र है, जो कि अब खंडित अवस्था में सारनाथ संग्रहालय में पड़ा हुआ है।
इस धर्म चक्र को स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में सफ़ेद रंग की पट्टी में गहरे नीले रंग से अंकित किया गया है। आप लोगों को पता ही है ये चीज़ें, आपने देखा ही है भारत का राष्ट्रीय ध्वज। यह सिंह शीर्ष को, इस सिंह शीर्ष को बिना धर्मचक्र जो कि मुकुट स्वरूप इस शीर्ष पर था, बिना घंटीनुमा आधार के गणतंत्र भारत के राष्ट्र चिन्ह के रूप में भी स्वीकार किया गया है। और आपको पता है, आपने एक रुपये के सिक्के पर भी इसको देखा होगा। ये घंटी को छोड़ देते हैं, इस घंटी के ऊपर वाला, ठीक है, ये वाला जो है, जो आपको ये नज़र आ रहा है इतना, ये हमारा राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में इस्तेमाल किया गया है। तो बेटा आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, आपको समझ आया होगा, टॉपिक आपका क्लियर हो गया होगा। तो बेटा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना। और बेटा हाँ, अगर आप पहली बार shikshapravah पर आए हैं या आपने अभी तक भी shikshapravah को subscribe नहीं किया है तो बेटा सबसे पहले shikshapravah को subscribe कर लें।